Hello everyone, once again welcome back to your own YouTube channel LearningNeed. और आपको पता है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा आप देने जाएं, एसएससी एग्जाम देने जाएं, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम अगर आप देने जाते हैं तो वहाँ पर भारतीय संविधान एक ऐसा टॉपिक है जिससे क्वेश्चन ज़रूर पुटअप होते हैं अगर एसएसटी आपके सिलेबस में है तो। अब बात करते हैं हमारा जो यूपी टेट और SUPERTET का एग्ज़ाम जो आने वाला है, जिसके लिए हम तैयारी कर रहे हैं ऑलरेडी, तो उसमें एसएसटी में तो भारतीय संविधान से क्वेश्चन आते ही आते हैं, आएंगे ही। और ईवीएस की अगर बात करें, अगर प्राथमिक स्तर का आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं यूपी टेट में, तो ईवीएस का सिलेबस में भी भारतीय संविधान को शामिल किया गया है। और ना सिर्फ शामिल किया गया है बल्कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर हमने सॉल्व किया था तो उसमें हमने देखा था कि कई क्वेश्चन ईवीएस में इससे आए हुए थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप इसके सॉल्व करते हैं, याद करते हैं पॉइंट्स इनके, उतना बेस्ट होता है आपके लिए, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है इससे बहुत क्वेश्चन आएंगे। तो ये हमारे एक सीरीज़ के फॉर्म में चल रहा है जिसमें मैंने कोई प्रॉमिस नहीं किया है कि कितने क्वेश्चन कराऊंगी, जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेंगे उतने हम क्वेश्चंस देखेंगे, 100, 200, 300, जितने ज़्यादा पॉसिबल हो पाएंगे। तो फिलहाल ये सेकंड सीरीज़ ही है, फर्स्ट सीरीज़ में 15 क्वेश्चन हुए थे हमारे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर हमारे आज के क्वेश्चंस। सो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, नवंबर 2016 के अनुसार भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने भाग और अनुसूचियां हैं? तो ऑप्शन सारे आपके सामने हैं, देख लीजिए फटाफट से। एंड जो इसका सही आंसर हो जाता है वो होता है ऑप्शन नंबर बी, 22 भाग और 12 अनुसूचियां हैं वर्तमान समय के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो ये 1938 की बात है, काफ़ी पुरानी बात है। महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद या फिर भीमराव अंबेडकर। तो इसके लिए जो सही आंसर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, जवाहरलाल नेहरू ने, इन्होंने मांग की थी कि वयस्क मताधिकार के अधि-, अधि-, मतलब आधार पे उसके बेस पर संविधान सभा का गठन किया जाए। निम्न में से किस अनुच्छेद के अनुसार 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया है? ये काफ़ी फेमस क्वेश्चन है और टीचिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो यहाँ पे सही आंसर जो हो जाता है आपका वो होता है अनुच्छेद इक्कीस ए। इक्कीस ए भी लिखा मिलेगा, कहीं पे 21 का लिखा मिलेगा, एक ही चीज़ है। तो करेक्ट आंसर होता है आपका 21 का।
प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम आयु है कितनी? तो देख लीजिए पैंतीस, पच्चीस, चालीस या फिर तैंतीस। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी पच्चीस वर्ष। तो देखिए इसमें एक्चुअली दो ऑप्शंस होते हैं, अगर वह लोकसभा का मेंबर है तो पच्चीस वर्ष, अगर वह राज्यसभा का मेंबर है तो तीस वर्ष जो है मिनिमम आयु उसके लिए निर्धारित की गई है पीएम बनने के लिए, ठीक है। इस तरह से है यहाँ पे, हालांकि तीस का ऑप्शन इसीलिए नहीं है, या तो पच्चीस का ही रहेगा या तो तीस का ही रहेगा, तो ये चीज़ को ध्यान रखना है। लेकिन कभी ऐसा हो सकता है कि ये भी चीज़ शामिल कर दी जाए क्वेश्चन में, तो वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद द्वारा अनुमोदित किए जाने पर आपातकाल उस तारीख से कितने दिनों तक प्रवर्तन में रह सकता है? छः माह, आठ माह, नौ माह या एक वर्ष तक? इमरजेंसी कितने समय तक रह सकती है? सो, इसके लिए करेक्ट आंसर होता है आपका option number A, six month तक, छः माह तक जो है इमरजेंसी की अवधि हो सकती है। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? देख लीजिए फटाफट से सारे अनुच्छेद, तीन सौ पचपन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ अट्ठावन, तीन सौ बासठ। तो यहाँ पे जो सही आंसर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। इस अनुच्छेद के आधार पर राज्यों में संवैधानिक तंत्र अगर विफल हो जाए तो उस टाइम पे राष्ट्रपति शासन भी लागू किया जा सकता है। और पहली बार कब किया गया था ये पिछले आपको प्रैक्टिस सेट में बताया हुआ है, आप लोग कमेंट करके बताइए याद है कि नहीं। भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है क्या? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, प्रभुत्व संपन्न या लोक कल्याण? सो इसके लिए जो करेक्ट आंसर आपका होता है वो हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, लोक कल्याण शामिल नहीं है, बाकी के तीनों जो वर्ड्स हैं वो शामिल हैं। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है क्या? अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना, कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना, सभी नागरिकों को स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करना या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो, इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा आपका 23 के लिए वो हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना। ये कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य होता है, नाम से ही समझ में आ जाता है हालांकि, तो ये आपका सही आंसर होगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो लोग चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए हमारे यहाँ प्रिपरेशन होती है जनरली, तो और वो हम एक टारगेट बना के चलते हैं कि एक टाइम पे इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन हो रही है, ऐसा नहीं है कि ये भी कर लो वो भी कर लो समथिंग, तो सिस्टमेटिक होती है, चैप्टर वाइज होती है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया है कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, इसको स्पेशली ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है वो हो जाता है आपका option number B, CRISP sorry Cripps योजना। इसके तहत ऐसा माना गया था, ये 1942 की बातें हैं जब हमारा देश जो है वो आज़ाद भी नहीं हुआ था, कि भारत में ऐसे एक निर्वाचन के थ्रू संविधान सभा का गठन होगा जो कि अभी हमने ऊपर पढ़ा था, और युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी, यानी कि भारत का संविधान बनाया जाएगा। तो ये सब प्लानिंग बहुत पहले से थी, आगे जाके एग्जीक्यूट हुई। राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? मधुबाला, रेखा, नरगिस दत्त या हेमा मालिनी? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका option number C, Nargis Dutt. किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा सभापति या फिर मुख्यमंत्री? कोई भी क्षेत्र अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र है कि नहीं, ये कौन डिसाइड करेगा? तो करेक्ट आंसर होता है आपका इसका ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति को ये अधिकार है। लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? ये काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है। देख लीजिए ऑप्शंस, कभी नहीं, संसद का सत्र शुरू होने के 10 दिन बाद, संसद का सत्र शुरू होने पर या संसद का सत्र खत्म होने पर। तो इसका करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, संसद का सत्र शुरू होने पर संयुक्त बैठक होती है। बढ़ेंगे हमारे अगले प्रश्न की ओर। संपत्ति का अधिकार एक प्रकार का क्या है? कौन सा अधिकार है? मूल अधिकार, विधिक अधिकार, नैसर्गिक अधिकार या जन्म अधिकार? हालांकि पहले ये क्या था, ये आपका फंडामेंटल राइट्स में आता था, तो ये आपको पता है कि पहले ये मूल अधिकार था, लेकिन अब ये मूल अधिकार नहीं है, अब ये बन गया है आपका विधिक अधिकार, संपत्ति का अधिकार। हालांकि पहले ये मूल अधिकार में ही शामिल था। नीति निर्देशक तत्वों के किस अनुच्छेद में बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रबंध है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पेशली टीचिंग एग्जाम्स के लिए। सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है वो होता है आपका आंसर नंबर डी, अनुच्छेद 45, ये सही आंसर हो जाता है। भारतीय संविधान में आपातकाल संबंधी प्रावधान कहाँ से लिए गए हैं? एक क्वेश्चन इस टाइप का ज़रूर आएगा कि हमारे संविधान में कोई भी चीज़ दे देगा, ये चीज़ कहाँ से ली गई है, कहाँ के संविधान से ली गई है। पिछली बार भी आया था और लगभग ये SUPERTET में भी आया था, लगभग हर बार ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन इससे आता ही आता है।
तो देख लीजिए करेक्ट आंसर जो यहाँ पे हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number A, Germany. Germany से लिया गया है इमरजेंसी वाले जो भी प्रावधान है, आपातकालीन प्रावधान है, वो जर्मनी से लिए गए हैं। सो ये आज के थर्टी क्वेश्चन, मतलब फिफ्टीन क्वेश्चन पहले हमने देखे थे, फिफ्टीन आज देखे। ये सीरीज़ आपकी चलती जाएगी, कम कम इसलिए क्योंकि अभी आप लर्न करते चलिए क्वेश्चंस को, लर्न ईजिली हो जाएगा, ईजी हो जाएगा अगर कम रहेंगे क्वेश्चंस तो। और लास्ट में फिर जब एग्ज़ाम आपका नज़दीक आता है तब तो आपको पता ही है कि सौ क्वेश्चन पचास क्वेश्चन की सीरीज पूरा प्रैक्टिस सेट फास्ट रिवीजन हमारा चलता ही है, तो वो सब तो होगा ही। बट अभी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा याद रखने वाली चीज़ों को याद रखना है। सो आई जस्ट होप कि आपको ये आज की क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने जितने भी ग्रुप्स हैं, और जो लोग चैनल पे न्यू हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, तो उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके जाइएगा, ताकि हमारी जो लाइव सेशंस होते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। हमारी लाइव क्लास फिलहाल शाम को पाँच बजे रेगुलर चल रही है। So thanks for watching, keep studying and bye bye.